नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Srivastava, my talent channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको हरे हरे कद्दू की सब्ज़ी बनाना बताएँगे, लटपटी सब्ज़ी जो हल्की ग्रेवी वाली बनती है। तो इसको देखिए, मैंने कद्दू को लेकर उसका बीज का पार्ट, जो बीजे वाला पार्ट होता है, उसको निकाल कर अच्छे से काट लिया और धुल लिया है। इसका छिलका जो था काफ़ी सॉफ्ट था, ये हरा कद्दू है तो मैंने छिलके को नहीं निकाला। अगर हार्ड है आपका छिलका तो आप उसको निकाल दें, तब उसको बनाएँ। लेकिन ये बहुत ही सॉफ्ट था और बहुत छोटा सा मतलब कद्दू था, तो इसलिए मैंने इसको ऐसे ही काट लिया है और ये अच्छा लगेगा इसी तरह। और इसके लिए देखिए हमने टमाटर लिया, एक बड़ा टमाटर, आप अमचूर पाउडर भी ले सकती हैं, ज़्यादा खट्टा आपको पसंद है। और इसमें देखिए पाँच छः कलियाँ लहसुन की है, एक बड़ा प्याज है और ये हरी मिर्च है जो लाल हो गई है वो मैंने डाली है, आप हरी वाली डाल दें। मेरे पास पड़ी थी तो मैंने सोचा इसका ही यूज़ कर लें, तो मैंने यही ले लिया है। इसमें मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। और ये एक छोटा टुकड़ा अदरक का है, मैंने इसको भी काट लिया। अब इन सभी चीज़ों को हम चॉपर में चॉप कर लेंगे। आप चाहे तो मिक्सी में पीस लें इसको। अभी लाइट नहीं आ रही है तो मैंने इसलिए इसको चॉपर में ही चॉप कर ले रहे हैं। तो आप मिक्सी में भी इसको पीस सकती हैं। और आप कटा हुआ डालना चाहें तो आप कटा हुआ भी मसाले सारे ऐसे ही डाल सकती हैं, लेकिन फिर बच्चे निकाल निकाल कर फेंक देते हैं तो इसलिए हम पीस कर ही डालना सही समझते हैं। अब कढ़ाई में देखिए सरसों का तेल गरम कर लेंगे, उसमें मेथी एक चम्मच और आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और एक चुटकी हींग डाल देंगे। इनको अच्छे से तड़कने देंगे और जब ये तड़क जाएगा तो जो हमने प्याज, टमाटर और लहसुन को पीसा है उसको हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसको दो तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे, इसको अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए चला देंगे इसको और दो तीन मिनट तक अच्छे से भूनना है। मसाले का ही अच्छा फ्लेवर आता है। और एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। सूखी सब्ज़ी तो सभी कोई बनाता है, पर एक बार आप इसकी रसीली हल्की सी लटपटी बनाकर देखें और तो बहुत ही अच्छी लगती है। और आप अगर गुड़ डालना चाहें तो गुड़ डाल के भी खट्टा मीठा स्वाद बना सकती हैं, लेकिन हम गुड़ नहीं डालेंगे क्योंकि इसको हम ऐसे ही बनाएंगे नमकीन स्वाद में ही। अभी देखिए स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। नमक आप ध्यान से डालें क्योंकि कद्दू जब पिचक जाता है ना पकने के बाद में थोड़ा कम हो जाता है, तो नमक बहुत ज़्यादा ना होने पाए, इसलिए आप इसको ध्यान से डालें। अभी देखिए सारे मसाले पक गए हैं, प्याज टमाटर वगैरह हमने दो तीन से चार मिनट तक पका लिया था इसको। अब इसमें वही बेसिक मसाले जो पड़ते हैं, हल्दी आधा चम्मच डाल देंगे इसमें और एक चम्मच धनिया डाल देंगे, धनिया पाउडर। अभी देखिए धनिया पाउडर डाल दिया हमने और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। मिर्च आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लें, मिर्च पहले भी डाली है इसलिए मैं बिल्कुल थोड़ी ही डाल रही हूँ, बहुत तीखी मिर्च है। अब इसको भी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें हम।
और थोड़ा सा पानी अभी हम डालेंगे इसमें, पानी डालकर जैसे मसाला पकाते हैं उसको अच्छे से पका लें। और अगर आपको अमचूर यूज़ करना है तो सब्ज़ी पकने के बाद ही अमचूर डालें, नहीं तो फिर सब्ज़ी फिर पक नहीं पाती है ठीक से। तो जब भी अमचूर का यूज़ करें तो जब सब्ज़ी पूरी तरह से पक जाए तब बाद में डालकर उसको मिला दें और अच्छे से उसको थोड़ा सा भून लें बस। अब ये देखिए इसमें मसाले में पानी डालकर हम इसको मसाले पकने देंगे भी पाँच से सात मिनट तक, जब तक इसमें ऑयल नहीं छूट जाता है। देखिए मसालों को हमने पका दिया है और इसमें ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। तो बस इसी तरह से इसको पकाना है। बहुत अच्छा कलर भी आया है। और अब हम इसमें कद्दू को डाल देंगे, डालकर मसालों में मिक्स कर देंगे अच्छे से। और मीडियम आंच पर ही करना है सब कुछ, नहीं तो मसाले सारे जल जाते हैं, फिर ठीक से पक नहीं पाता है। तो मीडियम आंच पे ही करें और अगर ज़रूरत लगे तो बिल्कुल स्लो आंच कर दें, लेकिन हाई फ्लेम पे ना करें अभी। और ये देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है सारी सब्जियों को मसालों में। ये देखिए अभी से ही कितना अच्छा कलर आ रहा है। और अब हम इसको पकाएंगे ढाँक के, लेकिन अभी हम इसको दो तीन मिनट तक ऐसे ही इसमें कलहार लेंगे, थोड़ा सा भून लेंगे मसालों में। उसके बाद हम इसको पकने के लिए छोड़ेंगे। अभी हम थोड़ा पानी डाल रहे हैं क्योंकि हो सकता है कद्दू में किसी किसी कद्दू में ज़्यादा पानी छोड़ता है तो पानी इसमें कद्दू का भी रहेगा। तो अभी हम थोड़ा पानी ही डालकर इसको पकने देंगे। अगर हमें आवश्यकता लगेगी तो हम बाद में पानी डाल लेंगे। जब इसमें कद्दू में छूट जाएगा तो हमें अंदाज़ मिल जाएगी कि हमें कितना पानी ज़रूरत है। तो अभी हमने सिर्फ सब्ज़ी पकने के अकॉर्डिंग ही नमक डाला है, सॉरी पानी डाला है। ये देखिए थोड़ा सा ही पानी डाल दिया मैंने। और अब हम इसको मीडियम आंच पर या फिर बिल्कुल स्लो आंच पर इसको हम पकाएंगे, ढाक कर पकाएंगे, बीच बीच में देखते रहेंगे ताकि ये सब्ज़ी नीचे से लगने ना पाए। दो तीन मिनट में इसको खोल के चेक करते रहेंगे। अभी देखिए सब्ज़ी पक गई है, लेकिन हल्की फुल्की कसर रह गई है। तो अब हम इस टाइम पे हम पानी डाल सकते हैं। अगर आपको सूखा खाना है तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। तो मुझे ग्रेवी वाली बनानी है, चावल के साथ खाना है, तो मैं इसमें हल्की सी ग्रेवी कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं करनी, बिल्कुल लटपटी सी हल्की ग्रेवी ही करनी है। अब ये देखिए कद्दू पक गया है, हल्की फुल्की सी कसर है, तो अभी ये ग्रेवी जब हमने डाली है पानी, इसके साथ में ये पक जाएगा। इसको मिक्स कर देंगे और इसको दो तीन मिनट तक और खौला लेंगे। बस ज़्यादा नहीं खौलाना है, बस दो तीन मिनट के लिए ही। अभी देखिए मैंने पानी डालकर इसको खौला लिया है, बस इतनी ही ग्रेवी मुझे चाहिए। और इसमें गरम मसाला डाल देंगे आधी चम्मच और हरा धनिया डालेंगे इसमें हम। ये देखिए हरा धनिया डाल देंगे, आप कस्तूरी मेथी भी डाल सकती हैं इसमें। और इसी टाइम आप अब सब्ज़ी बनने के बाद अमचूर पाउडर डाल के इसमें मिक्स कर सकती हैं। अगर डालना चाहें आपको खट्टा कद्दू खाना है तो, अन्यथा ना डालें। फिर टमाटर तो मैंने डाल ही दिया है इसमें।
और आप अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, bell icon को भी प्रेस कर दीजिए, ऑल पर भी सेट कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो हम डालें तो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट्स में बताएँ कि वीडियो आपको कैसी लगी है। तो ये देखिए kaddu ki sabji बनकर तैयार हो गई है और बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। सिंपल कद्दू तो हर कोई बनाता है, पर मसाले वाला कद्दू बनाकर एक एक बार ज़रूर देखें और I hope आपको पसंद आएगा। नमस्कार।